फेस और एक है बैक साइड का फेस। आ जाओ बेटा, नमस्ते मैम, ठीक है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। नमस्ते बेटा, नमस्ते। ये हाँ हमारे अर्जुना की क्लास चल रही है वैसे तो, ठीक है।
हम्म,
तो आपका नाम क्या है,
धनश्री चिंचोळकर अमरावती महाराष्ट्र।
कहाँ से हो बेटा आप? एक बार बे, आ, बेटा सारे के सारे जरा सीरियस हो जाओ, आज बहुत शैतानी कर रहे थे मैम ये, ठीक है। <laughs> तो आज इनको थोड़ा सा धमका के पढ़ाना पड़ रहा है। आजा इधर आजा, कैमरे में आजा तू, ठीक है। तो एक बार जरा सारे बच्चे सीरियस रहो, ठीक है। हाँ सारे बच्चे एक बार सीरियस। हाँ अब जो आपने कंसेप्ट बताया उसको हम लोग कल की क्लास में देखेंगे, ठीक है। यस, और थोड़ा अच्छे से बिहेव करना बेटा, आपके रिस्पेक्ट की भी बात है, ठीक है, हम्म, क्योंकि ये बहुत बदतमीज हो गए आजकल। यस आ जाओ। तो देखो आपको हेलो आ रहा है, आप अपना एक बार इंट्रोडक्शन दो। इंट्रोडक्शन में ये जरूर बताना कि कैसे आपकी जर्नी रही, ठीक है। ऑल तो मेरे को पता है आपने अभी इंटरव्यू दिया है, आई थिंक अलख सर से मिले हो, ठीक है, मिल लिया अलख सर से, कैसा लगा?
हम्म हम्म, हाँ। अच्छा लगा बहुत।
<laughs> तो एक और यार, एक और माइक देना, एक और माइक दे दो। हाँ, ये वाला माइक ना पास में रखना है ऐसे, ठीक है।
हम्म।
तो हाँ देखो कॉन्ग्रेचुलेशंस, कॉन्ग्रेचुलेशंस आ रहा है, ठीक है। IIT Delhi मिला बेटा आपको, ठीक है।
यस इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग
ब्रांच कौन सी है? इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। अब जरा ध्यान से सुनना, तो आज अलख सर से मिलके आए हैं, ठीक है। पहले अपने बारे में प्रॉपर इंट्रोडक्शन दो, कैसी तैयारी रही, क्योंकि इनको थोड़ा सा मोटिवेशन फील होनी चाहिए कि आपकी जर्नी कैसी थी, कैसे आपके मार्क्स आए इलेवेंथ, क्योंकि इलेवेंथ के बच्चे हैं तो इलेवेंथ में आपसे क्या-क्या गलतियां हुई, सारा अपना बताओ, ठीक है, फिर हम लोग बात करेंगे।
हम्म हम्म। अ, मेरा नाम धनश्री चिंचोळकर आहे। एंड स्टार्टिंग में इलेवेंथ में मैंने एक लोकल कोचिंग ज्वाइन की थी बट एज यूजुअल वहाँ पर कुछ पढ़ाया नहीं जाता है।
हम्म।
बट uh, फिर मैंने इलेवेंथ में एंड में आते आते यूट्यूब से ही किया था फिजिक्स अलख सर के पुराने वीडियोस से।
हम्म। हम्म।
And then maths and chemistry भी वहीं से किया था।
हम्म।
बट वो इतना प्रॉपरली नहीं हुआ था तो मैंने ट्वेल्थ में लक्ष्य JEE one point O join किया था।
हम्म। हम्म।
तो फिर वहाँ से ही पढ़ना चालू किया और राजवंत सर बोलते ही थे अभी इलेवेंथ का जो आपका बैकलॉग है वो अगर बीच में करोगे तो बहुत ज़्यादा बुरा फंसोगे, दोनों नाव पर नहीं चलना चाहिए अभी।
यस। हम्म। पहले ट्वेल्थ पर फोकस करो।
हम्म।
हाँ।
तो बस वही किया कि अ, सिर्फ ट्वेल्थ पर फोकस किया था।
हम्म।
एंड uh, फिर एंड में जो टू मंथ्स का टाइम मिला था तब इलेवेंथ का किया था। एंड uh, फिर जेई फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद में भी हमारे पास टाइम होता है तो एडवांस के लिए वहाँ से भी प्रिपेयर कर सकते हैं हम।
हम्म। वेरी गुड बेटा। आप ना शायद मैं आपको, क्योंकि यहाँ पे ना बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको लगता है कि शायद लड़कियां क्रैक नहीं करती हैं, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म। ऐसा कुछ नहीं है, मेहनत तो
तो जब आपका आज आया कि सर ने बोला कि बच्ची आई है, मैंने कहा डेफिनेटली मैं उसको क्लास में लेके आऊंगा, बिकॉज तुम्हारी वजह से ना बहुत सारे बैच में ऐसी लड़कियां हैं जिनको मोटिवेशन मिलेगा, ठीक है।
हम्म।
थैंक यू सो मच कि आप आए, पहली बात, ठीक है।
हम्म।
और बच्चों को ये जरूर बताना कि इलेवेंथ में जो जैसे कमियां जो रह जाती हैं, जो आपसे गलतियां हुई हैं, क्योंकि ये लोग भी विद प्राउड कर रहे हैं, ठीक है?
हम्म। हम्म
इनको घमंड होगा कि हम ये गलतियाँ कर रहे हैं। क्या क्या गलतियाँ नहीं करनी चाहिए, ठीक है? जो भी आपको लगता है प्लीज़ बताओ, क्योंकि आपका इंटरव्यू तो बाहर आएगा ही तो डिटेल्ड में सर ने बात किया ही हुआ है है ना?
हम्म हम्म, हाँ।
जो आपको लगता है कि आपको बतानी चाहिए, बिल्कुल बताओ कि इलेवेंथ में क्या गलतियाँ नहीं होनी चाहिए।
हम्म। पहले तो पेरेंट्स से हमको बहुत खुल के बात करनी चाहिए।
वेरी गुड
किसी चीज़ का ईगो लेकर नहीं बैठना है कि ऐसा उन्होंने बोल दिया तो अब मन में ही रखेंगे और उनको कुछ बताएंगे नहीं तो उसका बहुत ज़्यादा हमारे ऊपर असर दिखेगा।
वेरी गुड
तो वैसा नहीं करना चाहिए। और जो टीचर्स बोल रहे हैं उसको ब्लाइंडली अगर फॉलो किया जाए तो जितना चाहिए उतना हो जाता है। यूट्यूब पे जाए या उधर इधर उधर देखे उससे कोई फ़ायदा नहीं होता है। टीचर्स जो बता रहे हैं डीपीपी एंड मॉड्यूल इतना भी कर लिया तो बहुत ज़्यादा सफिशिएंट हो जाता है एडवांस के लिए भी।
एक एक बात बताना, जब तुम तैयारी करते थे तो क्या ऐसा कभी होता था कि सवाल नहीं बने?
हाँ वैसा तो होता ही था।
होता ही होगा, है ना?
यस।
जब नहीं बनते तो क्या तुम क्रिब करते थे, रोते थे कि यार मेरे से सवाल नहीं हो रहे, या तो उस एटीट्यूड में जाते थे और प्रैक्टिस बढ़ाते थे?
उसी क्वेश्चन जो नहीं हो रहा उसमें ज़्यादा भी टाइम दिया स्टार्टिंग में नहीं हो रहा तो क्यों नहीं हो रहा, क्या कंसेप्ट रॉन्ग हो रहा है।
Very good
और आप हमेशा बताते थे अगर वो नहीं आ रहा तो उस कंसेप्ट को जाकर देखो और उस पर और क्वेश्चंस लगाओ।
hmm. यस
तो वैसे करने से अ, हमारे जो टॉपिक्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं।
वेरी गुड हाँ।
तो वैसा कर सकते हैं हम। और अगर कोई अ, कुछ चीज़ हमको आ ही नहीं रही है तो उसे उस टाइम के लिए होल्ड करके फिर हम बाद में भी उसके बारे में सोच सकते हैं।
यस मैं इनको कई बार बोलता हूँ कि जब आप प्रिपरेशन करते हो तो प्रिपरेशन बहुत टफ बहुत टफ है। देखा जाए तो बहुत सारे टॉपिक्स हैं, बहुत सारे चैप्टर्स हैं और बहुत सारी चीज़ें सोचनी पड़ती है।
हम्म।
तो कई बार कुछ चीज़ें नहीं समझ आती, उसका लोड नहीं लेना है।
हम्म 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 हम्म
फॉर द टाइमिंग चलो ठीक है, कल देखेंगे, परसों देखेंगे, एक महीने बाद देखेंगे, लेकिन वो एटीट्यूड आपका हमेशा पढ़ने वाला होना चाहिए।
होना चाहिए।
कितने घंटे पढ़ते थे?
स्टार्टिंग में तो मैं फोर आवर्स ही सोती थी और पूरा टाइम बाकी का।
चार घंटे सोते थे?
हाँ, क्योंकि तब इलेवेंथ का पूरा बैकलॉग और वो मैनेज करना था तो स्टार्टिंग दिवाली तक वैसा करना पड़ा।
क्या ट्वेल्थ के साथ इलेवेंथ करी जा सकती है? अच्छी बात।
मैंने नहीं की है।
हाँ?
मैंने नहीं की है क्योंकि वो मैकेनिक्स का जो पूरा पार्ट था वो बहुत ज़्यादा वीक था, तो फिजिक्स के बारे में तो नहीं कर सकते, बट केमिस्ट्री और मैथ्स मैंने किया था।
यस मैं बेटा आप सभी लोगों को बोलता हूँ कि अभी आप इलेवेंथ क्लास में है ना, जितना खुल के पढ़ सकते हो पढ़ लो। आपके चार पाँच चैप्टर छूट रहे, छूटने दो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जितना कर रहे हो वो अच्छे से कर लो। पता है क्यों? क्योंकि जब आप ट्वेल्थ में जाओगे ना, ये आपका एडेड एडवांटेज होगा। कई सारे बच्चे जैसे होते हैं ना, वो बारहवीं में स्टार्ट करते तो इतना स्ट्रगल देखना पड़ता है, चार चार घंटे तुम बस सोए हो। अगर वही चीज़ इलेवेंथ में थोड़ा सा पहले और बेटर कर लिया होता तो कितना रिलैक्सेशन होता, है ना?
तो बहुत अच्छा बहुत अच्छा था।
एंड में भी अगर आपके पास चार पाँच चैप्टर भी और जुड़ जाते हैं ना, कि ऐसा लगता है यार चलो इलेवेंथ में यही चार पढ़े, यूनिट्स ही पढ़ा, लॉज ही पढ़ा, सर्कुलर यही तक बहुत अच्छे से पढ़ा, बाकी कुछ नहीं पढ़ा, वो चार भी एडेड एडवांटेज होते।
हम्म। हम्म।
लेकिन पता क्या होता है, बच्चे का पूरा इलेवेंथ खराब हो जाता है।
और पूरा इलेवेंथ जब खराब होता है तो फिर से दोबारा स्टार्ट करने में कई बार दिक्कत आती है। टेस्ट वेस्ट देते थे?
हाँ, टेस्ट पूरे दिए थे।
सारे टेस्ट दिए थे। और डीपीपी
सारे दिए थे। डीपीपी भी पूरी करती थी। रोज का काम रोज करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
डमी थे या स्कूल जाते थे?
डमी।
डमी तो
हमारे यहाँ सभी कॉलेज डमी होते हैं।
हाँ, तो ये थोड़ा सा हाँ देखो ये क्योंकि ये डमी और रेगुलर में डमी और रेगुलर में फंसे पड़े बेटा देखो ये डमी का एक एग्जांपल है जो सक्सेसफुल हुआ है। मैं आपके पास स्कूल वाले बच्चे भी लेके आऊँगा जो सक्सेसफुल होते हैं। मैं हर बार क्लास में यही बात बोलता हूँ कि अगर आपके अंदर ये क्लैरिटी है ना कि आपको एक रैंक लानी है और उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको बैठना पड़ेगा, घिसना पड़ेगा, कई बार सवाल नहीं होंगे, फ्रस्ट्रेशन होगी, लगाना पड़ेगा। अगर आप सिंसियर हैं तो आप डमी के साथ भी अच्छा कर जाएँगे, आप स्कूल के साथ भी कर जाएँगे। कोई आपका ऐसा नोन में जिसने स्कूल के साथ भी रैंक लिया हो? क्योंकि आप आप उस सर्कल में शायद नहीं हो, ठीक है?
नहीं, ऐसा कोई नहीं। नहीं।
लेकिन मेरे पास ऐसे कई सारे एग्ज़ाम्पल हैं बेटा जो school going, even I was the example, मैं स्कूल गोइंग था और मेरे एक ही बारी में सिलेक्शन हो गया था, ठीक है? अच्छा एक और ये है कि बुक्स वुक्स एक्स्ट्रा बच्चे पूछ रहे
स्टार्टिंग में इलेवेंथ में जब मैंने ज्वाइन नहीं की थी बैच तब सिंगेज ली थी।
हम्म।
बट नहीं हुई नहीं हुई थी।
<laughs> बहुत हेल्प बहुत बल्कि किताब है।
हम्म हम्म।
मैं इनको बताता हूँ ना, पता है हम लोग जब बोलते हैं ना तो बच्चा को लगता है कि अच्छा ऐसा ज़बरदस्ती बोल रहे हैं, लेकिन रियलिटी है आप स्टार्टिंग में बहुत मोटिवेटेड होते हो तो आपको लगेगा भाई मैं करूँगा, क्योंकि फिर केमिस्ट्री भी अपना पीक पर आएगा, उसके में भी बहुत सारे सवाल प्रैक्टिस करने हैं, फिजिक्स भी पीक पर आएगा, मैथ्स भी पीक पर आएगा, तब टाइम ही नहीं मिलता इन सब चीजों। आपको लगता है भाई क्लास, डीपीपी, मॉड्यूल इतना ही कर लें बहुत हो जाता है।
केमिस्ट्री के लिए की थी पर मैंने।
हाँ, वो केमिस्ट्री में क्या है ना, थोड़ा जल्दी हो जाते हैं सवाल, ठीक है।
हम्म। हाँ इसलिए।
मैथ्स और फिजिक्स में तो बिल्कुल नहीं बन पाएगा, स्टार्टिंग में कुछ चैप्टर्स के लिए कर भी लेगा बच्चा, फिर वो छूटना ही छूटना है और फिर वो बुक साइड में पड़ी रहती है।
नहीं। हम्म। वही।
<laughs> और कौन सा सवाल पूछना है भाई? रैंक बता दो बेटा इनको।
Five thousand eight general and OBC NCL nine sixty six.
बताओ भाई, देखो अब ये आपने ट्वेल्थ के साथ रेगुलर करके ही निपटा लिया।
हम्म।
अब मैं आप सभी लोगों को कहूँगा भाई take it as a very positive example कि स्कूल के साथ मतलब इलेवन ट्वेल्थ के साथ भी की जा सकती है, और आपने अपने इलेवेंथ मिस करी थी, ठीक है, और ट्वेल्थ एक साल के अंदर ही आपने रैंक निकाली है, ठीक है।
हम्म।
डेफिनेटली अगर इलेवेंथ में और पहले थोड़ा सा इनपुट्स रखे होते तो बहुत कुछ चीजें और भी चेंज हो जाती है ना।
वही। हो जाती।
तो आप सभी लोगों के लिए भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि आप अपने जो भी जर्नी चल रहे हैं वो सभी के अलग अलग होंगी, ठीक है। आपके अपने थोड़े से दिक्कतें आएँगी, आपकी अपने थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आएँगी, आपको खुद से सोल्यूशन निकालना। अच्छा, दो साल में आपका कभी ट्रैक से हटे हो, कभी कभार डिमोटिवेशन हो गया कि यार नहीं हो रहा, समझ ही नहीं आ रहा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, कभी ऐसा फील हुआ?
नहीं मैंने होने ही नहीं दिया। करना है तो अभी करना है ड्रॉप नहीं लेना है बस यही सोचा था।
अच्छा, ये ये पहले क्लैरिटी थी कि ड्रॉप में नहीं जाना है, सीधे वन शॉट ही जैसा भी हो जाए हो जाए बस, ये बहुत सही है।
नहीं जाना यस। हम्म।
और डिमोटिवेशन कभी नहीं हुआ, टेस्ट में मार्क्स कम आ रहे हैं या फिर कभी ऐसा लग रहा हो कि यार, क्योंकि उस समय पता नहीं होता ना कि सिलेक्शन होगा, ठीक है।
हम्म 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 हम्म।
जब आप पढ़ रहे होते हो तो आपको लग रहा होता है आप पॉजिटिविटी से तो पढ़ रहे हो, लेकिन कभी कभार तो खुद को लगता है यार पता नहीं यार दूसरे बच्चे बहुत अच्छा कर रहे हैं,
हाँ वैसा तो लगता था।
तो उस समय क्या करते थे?
बस कुछ नहीं पढ़ना ही है तो वो सोच कर ही क्या करेंगे उसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं।
कभी ऐसा हुआ कि तुमने खुद को शाबाशी दी हो कि यस तुम बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा कर रही हो, इसी को कंटिन्यू करना है, कभी ऐसा किया क्या?
हाँ मतलब जब सर बोलते थे वैसा एंड तक क्योंकि कंपटीशन का कोई अंदाज़ा नहीं था घर पर।
नहीं होता है हाँ एडवांस में बिल्कुल नहीं होता, कोई नहीं पता वो कौन कब कहाँ से फोड़ देगा एग्ज़ाम।
हम्म। इसलिए अभी फिजिक्स के कंसेप्ट अगर बहुत अच्छे से अगर रिकॉल कर लिया तो बहुत अच्छा लगता था तब देते थे।
Very good very good very good. तो बेटा जितने भी यहाँ पर बच्चे हैं, इट्स माय रिक्वेस्ट, आप प्लीज यहाँ से ना पॉजिटिव एग्जाम्पल्स लीजिए। देखो कमियां निकालने में पूरी दुनिया पीछे पड़ी रहती है, ठीक है, हर कोई, आपके अंदर भी कमियां होंगी, मेरे में भी होंगी, अगर कोई निकाल के बाहर देखना चाहेगा ना तो वो सबकी देख सकता है। लेकिन बात यह है कि क्या हम लोग अपने सामने एक पॉजिटिव एग्जाम्पल से एक पॉजिटिव एटीट्यूड सीख सकते हैं या नहीं सीख सकते हैं, ये चीज बहुत मैटर करती है। जब आपके सामने हम लोग स्टूडेंट्स को लाते हैं ना, तो ये वही स्टूडेंट्स हैं जो आपके साथ आपकी भीड़ में बैठे रहते हैं, जो स्ट्रगल्स आपने देखे हैं, जो माइंडसेट आपने देखा है, प्रॉब्लम्स आपने देखी है ना, उनको ही डील करके रैंक निकाल रहे हैं, ठीक है। अब कमियां अगर आपको ढूंढनी है तो आप कमियां ढूंढ सकते हैं अपनी तैयारी में, और पॉजिटिविटी अगर आप ढूंढना चाहते हैं तो आप पॉजिटिविटी ढूंढ सकते हैं अपनी तैयारी में, ठीक है। अच्छा, बोर्ड्स में कितना था? बोर्ड्स का भी पूछ रहे हैं।
Eighty nine point five percent
89.5 टेंथ में या ट्वेल्थ में?
टेंथ में नाइन्टी सेवन परसेंटेज थे।
90 और ट्वेल्थ में 89, थोड़ा गिर गया।
सेवन। एट हाँ वो मैंने बायोलॉजी लिया था और सेल्फ किया था जनरल लिया था।
तुमने नीट भी दिया था क्या इस बार?
नहीं।
नहीं दिया। अच्छा, नीट और जेई में जेई क्यों?
मुझे मैथ्स में बहुत इंटरेस्ट है पहले से।
ये भाई ना जेई जीत रहा है। <laughs> ठीक है, अच्छी बात है, ठीक है। ट्वेल्थ में भाई नब्बे परसेंट ही है, ठीक है। अच्छा एक चीज और, सेवेंटी फाइव परसेंट का क्राइटेरिया अपना, तो कभी लोड देता था?
हम्म। नहीं अ, पहले लगता तो था होगा कि नहीं होगा क्योंकि बैक वगैरह था बट अगर
हम्म हम्म बैक वैक बैक वगैरह था, मतलब कहीं इलेवेंथ में फेल हो रहे थे?
नहीं फेल नहीं हो रहे थे बट इलेवेंथ का ही सोच कर क्योंकि बोर्ड्स में क्या होता है कि कुछ चैप्टर जो हमारे इलेवेंथ में है सीबीएसई में वो ट्वेल्थ में है।
हम्म। हम्म। इलेवन, हाँ, अच्छा, अच्छा कौन से बोर्ड से हो?
महाराष्ट्र बोर्ड।
ओके, तो वहां पर वैसा नहीं है कि ट्वेल्थ का सिलेबस है तो ट्वेल्थ का पेपर आएगा, उसमें इलेवेंथ के चैप्टर्स भी जुड़ जाते हैं।
नहीं नहीं हमारे सीबीएसई में जो इलेवेंथ में चैप्टर्स है वो बोर्ड में ट्वेल्थ में है हमारे।
हाँ, महाराष्ट्र बोर्ड में।
हम्म तो उन चैप्टर्स का थोड़ा सा लगता था बट अगर हमने टेंथ अच्छे से कर ली है और प्रेजेंटेशन वहां पर ही सीख लिया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं रहती।
ओके। हम्म। सीख लिया है भाई,
सात दिन में हो जाता है अगर अच्छे से किया तो।
अच्छे से किया। तो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स कौन से ले रखे थे?
अ, मराठी एंड इंग्लिश था and biology.
Marathi, English and biology, और फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स, तो यहाँ पे तो छह सब्जेक्ट्स आपके पास थे।
मैथ्स। हम्म।
स्टडी आवर्स बता दो भाई इनको, ये सबके बारे में जानना चाहते हैं, बस पढ़ना नहीं चाहते, ठीक है।
हम्म।
कितने घंटे?
पूरा मतलब सोने के अलावा और सोने के अलावा और योगा एंड मेडिटेशन के अलावा सभी टाइम पढ़ाई।
हम्म, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। योगा एंड मेडिटेशन पता है? अगर ये चार घंटे सो रही है ना तो ये this is not healthy I will not promote it कि आपने बहुत हेल्दी वे से तैयारी करी है, ठीक है? क्योंकि ये हेल्थ पर आता है, लेकिन चलो ठीक है, आपका लाइफ बड़ा लाइफ है, उसमें एक साल का अगर स्पेन में आप अपने आप को थोड़ा सा सेक्रीफाइस कर रहे हो then it is also acceptable ठीक है?
hmm.
बट इसको आगे कंटिन्यू मत करना टेक प्रॉपर स्लीप और आपको आई थिंक योगा ने काफ़ी बैच में मतलब उसमें तैयारी में मदद करी होगी, ठीक है?
नहीं। यस।
तो भाई इनका देखो कितना घंटे, मैंने भी आपको कहा है परफेक्ट टाइम टेबल कुछ नहीं होता है। अगर आप अपना टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हो, ठीक है? अगर आप उठे हो, आपको पता है कि बेसिक नेसेसिटीज के जो आपने काम करे, घर के काम करे, वो करे, बाकी आपने सारा अपना पढ़ाई पर लगा दिया that is your best time table ठीक है? इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि भाई कि सुबह तुम कोई ऐसा फिक्स बना रखा था क्या तुमने?
हाँ मतलब टेन टू फोर अभी इस टाइम में छः घंटे सोने का था और पहले तो बारह से चार किया था स्टार्टिंग में पर उससे बहुत ज़्यादा हेडेक हो गया था।
हम्म। हम्म।
हेल्थ इशू भी आ गया था दिवाली के समय दिवाली के दूसरे दिन ही।
आ, ये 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 मैं आप सभी लोगों को कहूँगा भाई this is not recommended ठीक है? कि अगर आप ये सोचो कि यार मैं स्लीप को कट करके अपनी तैयारी करूँगा नो डोंट डू दिस ये आपकी हेल्थ को इंपैक्ट करता है। इनफैक्ट आप क्या करिए आपका जो दिन है उसको और प्रोडक्टिव बनाइए आप एनालाइज कर लीजिए यार कि मैं ये ये चीजें स्किप कर सकता हूँ। आज के लिए टीवी स्किप कर सकता हूँ आज के लिए शायद घूमना स्किप कर सकता हूँ। अगर आपको बहुत ज्यादा नेसेसिटी है मैं हमेशा कहता हूँ कि आप अपनी तैयारी में सारी चीजों को फैक्टर दीजिए। आपको अगर जैसे तुमने कहा मान लीजिए योगा इंपॉर्टेंट है, योगा करो, आपको खेलना इंपॉर्टेंट है, खेलो। लेकिन अगर आपका बैकलॉग हो रखा है, आपने टेस्ट नहीं दिया, आपने रिवाइज नहीं किया और आप खेल रहे हो देन इट इज रॉन्ग आप सारी चीजों को मैनेज करिए, लेकिन यस पढ़ाई को इक्वल प्रायोरिटी पर रखिए। क्लियर हाँ एआईआर बैच पूछ रहे हैं एआईआर बैच में थे क्या आप?
नहीं लक्ष्य यार में नहीं थे।
नॉर्मल नॉर्मल बैच में थे?
हम्म।
नॉर्मल बैच में थे। और क्या पूछना है? अच्छा सोशल मीडिया आप यूज करते थे? जिनको देखो सारी चीजें जाननी है तुम्हारी।
बिल्कुल। नहीं नहीं।
नो सोशल मीडिया बेटा। बैकलॉग हुआ था?
इलेवेंथ का ही।
इलेवेंथ का ही बैकलॉग था जो इन्होंने ट्वेल्थ पहले जब ये ट्वेल्थ में आया था तो मैं क्लास में एक बात बोली थी क्योंकि बहुत सारे बच्चे ना क्या होते हैं अर्जुना से लक्ष्य में मिलते हैं हमें जैसे इसमें से भी कई सारे जाएँगे कुछ नए बच्चे आते हैं जैसे आप आए।
हम्म। हम्म।
अब प्रॉब्लम क्या होती है जब आप ट्वेल्थ में जाएँगे मैं आप ही लोगों को कह रहा हूँ ध्यान से सुनना अगले साल फिर बोलूँगा मैं ये बात। जब आप ट्वेल्थ में आते हैं ना तो आपको ये लगता है यार किसी तरीके से इलेवेंथ भी कवर करता हूँ ट्वेल्थ भी करता हूँ। और वो दोनों अगर जो बच्चा करता है ना बहुत ही कम बच्चे होते हैं जो मैनेज कर जाते हैं अदरवाइज सब गिर जाते हैं। बारहवीं खराब हो जाती है। सबसे पहले बारहवीं करो। और अच्छा जब हम लोग ट्वेल्थ पढ़ा रहे थे जो भी इलेवेंथ के टॉपिक्स थे क्या हम लोग बेसिक से ही बता रहे थे उनको?
हाँ बहुत अच्छे से।
आराम से आ रहा था ना?
यस।
आपको जितना इलेवेंथ आप उठा सकते हो आप उठा के चलिएगा। अगर आपने सही में इलेवेंथ में पूरी जान लगाई है आपको तो मजा आ जाएगा ट्वेल्थ में। लेकिन फिर भी अगर आपकी मिस हो जाती है आपको फिर भी एक मौका रहता है कि आप बारहवीं में आराम से कर ले जाएं अर्जुना के साथ। मतलब अर्जुना का वो। लेकिन पहले ट्वेल्थ पर फोकस करिए ठीक है? क्लियर हाँ यूट्यूब चैनल वैनल कुछ नहीं है ना?
नहीं नहीं।
कुछ नहीं है भाई, ठीक है? तो अच्छा शॉर्ट नोट्स
शॉर्ट नोट्स बनाए थे। रोज जो डेली है सिखाया उसके शॉर्ट नोट्स उसी दिन।
हम्म। और केमिस्ट्री में आई थिंक बहुत ज़्यादा इंपैक्ट करता होगा शॉर्ट नोट्स अगर तुमने केमिस्ट्री में बनाए हो इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक में नेम्ड रिएक्शंस एंड ऑल उसके बनाए थे?
यस हाँ बनाए। नेम रिएक्शंस के ऑर्गेनिक में बनाए थे but mainly inorganic and physical के।
हाँ मे, मेरा तो शायद ऑर्गेनिक मैं ऑर्गेनिक इसीलिए ज़्यादा रिवाइज कर पाता था रिएजेंट्स और वो क्योंकि मैंने उनके शॉर्ट नोट्स बनाए थे और मैं हर दिन शॉर्ट नोट्स रिवाइज करता था हर दिन भले मेरा केमिस्ट्री का क्लास है या नहीं क्योंकि वो बहुत जल्दी भूल जाता था मैं।
हम्म।
तो ये है भाई।
शॉर्ट नोट्स चिपका कर रखे थे।
तुमने चिपका रखे थे? मैं हर जगह लेके ही जाता था शॉर्ट नोट्स लेके ही रीड करता था। चलिए भाई तो ये है आप सभी लोगों के सामने एक बहुत प्यारी सी कहानी ठीक है? एंड कॉन्ग्रेचुलेशन बोलो भाई ठीक है? अच्छा ओरिएंटेशन आपका आई थिंक एक हफ़्ते एक जुलाई के स्टार्टिंग में ही होगा?
हम्म।
कब है? कॉलेज में आपका वो कब है? फ़र्स्ट डे कब है?
अ, वो तो नहीं पता है अभी बताया नहीं।
आई थिंक जुलाई के लास्ट में होगा या अगस्त फ़र्स्ट वीक में ही आई थिंक ओरिएंटेशन होता है ठीक है?
अगस्त फर्स्ट में ही होगा मे बी काउंसलिंग के बाद।
हाँ। है ना?
हम्म।
तो हाँ पीवाई क्यू बुक्स देखो इनके डाउट्स देखो। पीवाई क्यू बुक्स
कोई भी जो है अवेलेबल।
जो भी आपके पास अवेलेबल है, अगर आप मॉड्यूल से कर रहे हो मॉड्यूल से करो, ठीक है? थैंक यू सो मच ठीक है? प्लीज़ बेटा आप सारे एग्ज़ाम्पल आपका इंटरव्यू जब भी आएगा, ठीक है? तो प्लीज़ आप एक बार इंटरव्यू सुनना। अभी हम लोगों के पास टाइम कम था, ठीक है? तो हम लोगों ने मेन मेन बातें करी है। अलग सर ने पूरे खुल के आराम से सारी डिटेल में बात करी कि कैसी रही तैयारी, कैसे स्टार्ट किया क्या क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम्स है। आप डेफिनेटली वो इंटरव्यू सुनना। आई थिंक जेई वाला चैनल पे या फिजिक्स वाला चैनल पर आएगा, ठीक है? तो चलिए बेटा हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है?